प्रक्रती की गोद में बसा हुआ मचेल गाउं इस समय जो तस्वीरें आप देख रहे हैं ये चंडी माता दर्बार की तस्वीरें हैं और ये किष्टवार से तकरीबन 90 किलोमेटर की दूरी पर बसा हुआ मचेल गाउं है हर साल लाखों की तादाद में बाहर से श्रधालू यहां आते हैं और अपनी मनतें पूरी करते हैं इस बार COVID-19 के चलते अभी यातरा पर कोई भी डिसीजन नहीं लिया गया है कि आने वाले दिनों में ये यातरा होगी कि नहीं होगी मगर हमारे तस्वीरों में इस समय जो आप ट्रिश देख रहे हैं यहां पर आपको कुछ श्रधालू जरूर देखने को मिलेंगे यहां के स्थाने लोगों का कहना है कि इस बार बाहर से आने वाले श्रधालूं की तादाद बहुत कम है जितने भी श्रधालू यहां आ रहे हैं मैक्सिमम यह लोकल लोग्स है प्रकृति की गोद में बसा हुआ मचेल गाओं अपनी खुबसूरती के लिए दुनिया भर में मशूर है इस बार यातरा को लेकर अभी भी असमंजस बना हुआ है और लोग चाहते हैं कि वो मचेल माता के दरबार में आकर अपनी मनतें पूरी करें मगर कोवेड नाइटीन के चलते अभी सरकार ने इस पर कोई भी फैसला नहीं लिया है हर साल की तरह इस बार भी हम NH1 की न्यूज की टीम मचेल माता के दरबार में पहुंची और वहाँ पर जाना कि किस तरीके से इस समय कोवेड प्रोटकॉल और यातरा की तैयारियां वहाँ पर की जा रही है आईए सुनते हैं यहां पर जो पूजारी हैं क्या है उनका कहना रही है आईकिसंगे कभी कंगन हिलती हैं और काली माते के अभी जो ब्लापोर है उसके मीचे वाज लगे में भी है NH1 की हमेशा से ही कोशिश रहती है जब से कोवेड नाइटीन चुरू हुआ है अलग अलग धार्मी स्थानों के हम आपको दर्शन करा रहे हैं और माता मचेल मंदिर के भी ये दर्शन हम आपको घर बैठे ही करा रहे हैं हम लोगों से आहवान करेंगे कि कोवेड प्रोटकॉल का पालन करें और जिस तरीके से भी गौर्वेड की गाइडाइन आती है उसका फॉलो करें इस तरीके की खबरे हम आपको दुबारा दिखाएंगे तब तक आप जुड़ रहे हैं NH1 News के साथ